हेलो, आइए समझते हैं लॉ के एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक Extradition को। Extradition एक ऐसा प्रोसीजर है जिससे क्रिमिनल्स को बिना उनकी कंसेंट के एक कंट्री से दूसरी कंट्री में ट्रांसफ़र किया जाता है। इंडिया में ये इंडिया Extradition एक्ट 1962 से गवर्न होता है, जिसका एक बहुत ही famous example underworld don Abu Salem का है, जिसे इंडिया ने पोर्चुगल से शर्त पे मंगवाया कि वो अबू सलेम को डेथ पेनाल्टी नहीं देंगे। ऐसा इसलिए कि यूरोपियन कंट्रीज उस देश में Extradition करने की इजाज़त नहीं देती जहां कैपिटल पनिशमेंट या जान लेने की सज़ा दी जाती हो। Extradition जनरली उन देशों के बीच में होता है जिनके बीच ऑलरेडी ऐसी ट्रीटी हो। इंडिया ने 48 कंट्रीज के साथ ये ट्रीटी अभी साइन करके रखी है। पर ट्रीटी होने के बावजूद कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो Extradition रोक देती हैं। अगर किसी क्रिमिनल को हम किसी देश से मांग रहे हैं और उस देश में वो एक्ट क्राइम नहीं, तो वो क्रिमिनल को देने से मना कर सकते हैं। या फिर अगर किसी देश में जान लेने की सज़ा दी जाती है या पॉलिटिकल क्राइम्स के लिए किसी बंदे को मांगा जाता है, तो वो देश ट्रीटी होने के बावजूद भी मना कर सकता है।